श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी को अजा एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। आज की वीडियो में मैं आपको अजा एकादशी की पूजा विधि करके दिखाऊंगी। अजा एकादशी का व्रत भाद्र मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी के दिन रखा जाता है। इस व्रत को करने से व्यक्ति को सुख, समृद्धि और मोक्ष की प्राप्ति होती है। आइए जानते हैं अजा एकादशी व्रत कब रखा जाएगा और व्रत का पारण समय क्या रहेगा। अजा एकादशी तिथि का आरंभ 28 अगस्त को मध्य रात्रि एक बजकर बीस मिनट पर हो रहा है। अजा एकादशी तिथि का समापन 29 अगस्त की मध्य रात्रि एक बजकर अड़तीस मिनट पर होगा। उदया तिथि में एकादशी तिथि 29 अगस्त को होने के कारण अजा एकादशी का व्रत 29 अगस्त को रखा जाएगा। अजा एकादशी व्रत का पारण समय 30 अगस्त को लाभ चौघड़िया में सात बजकर चौंतीस मिनट से नौ बजकर दस मिनट तक रहेगा। आप इसमें व्रत का पारण कर सकते हैं। इस दौरान पारण करना बेहद ही शुभ रहता है। चलिए अब जानते हैं अजा एकादशी की संपूर्ण पूजा विधि। एकादशी के दिन आप प्रातः जल्दी उठे, स्नान आदि से निवृत्त होकर इस पूजा को करें। आप ये पूजा अपने घर के मंदिर में भी कर सकते हैं या फिर अलग से चौकी लगाकर भी कर सकते हैं। अजा एकादशी की पूजा करने के लिए यहाँ पर मैंने लड्डू गोपाल को पंचामृत स्नान करा दिया है। अच्छी तरह से पोंछने के बाद हम लड्डू गोपाल जी का इत्र से मालिश कर देंगे। इसके बाद सुंदर वस्त्र और सुंदर आभूषण पहनाकर हम उनका श्रृंगार कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारे लड्डू गोपाल जी पूरी तरह से तैयार हो गए हैं। अजा एकादशी व्रत पूजा को करने के लिए मैंने यहाँ अलग से चौकी लगाकर उस पर वस्त्र बिछा दिया है। तिल तथा पुष्प का आसन देते हुए भगवान गणेश जी, लड्डू गोपाल, गौ माता तथा एकादशी व्रत कथा की पुस्तक को यहाँ पर विराजमान कर दिया है। अब इसके बाद हम धूप दीप को प्रज्वलित कर लेते हैं। जल का छींटा देते हुए हम सभी को सांकेतिक स्नान कराएंगे। सांकेतिक स्नान कराने के बाद साफ टॉवल से हम सभी का अंग पोषण कर देंगे। इसके बाद भगवान गणेश जी और भगवान लड्डू गोपाल जी को जनेऊ तथा वस्त्र रूपी कलावा अर्पित कर देंगे। सभी को चंदन रोली से टीका कर देंगे और तिल समर्पित कर देंगे। मान्यता है कि अजा एकादशी के व्रत को करने से व्यक्ति को अश्वमेध यज्ञ के समान शुभ फल प्राप्त होता है। पद्म पुराण के अनुसार जो व्यक्ति अजा एकादशी का व्रत करता है उसे उसके सभी पापों से मुक्ति मिलती है। इसके बाद हम सभी को पुष्प समर्पित कर देंगे। साथ में लड्डू गोपाल जी को हम तुलसी पत्र समर्पित कर देंगे, क्योंकि इसके बिना एकादशी की पूजा अधूरी मानी जाती है। इसके बाद हम सभी को धूप तथा दीपक दिखा देंगे। श्रृंगार आरती करने के बाद हम सभी को भोग प्रसाद अर्पित करेंगे। तो यहाँ पर मैंने गणेश जी को अलग से भोग प्रसाद अर्पित किया है।
इसके बाद हम लड्डू गोपाल जी को भोग प्रसाद अर्पित करेंगे। लड्डू गोपाल जी के भोग प्रसाद में आप तुलसी पत्र रखना ना भूलें, क्योंकि बिना तुलसी पत्र के लड्डू गोपाल जी भोग स्वीकार नहीं करते हैं। भोग प्रसाद के साथ एक जल का पात्र भी पीने के लिए ज़रूर रखें। इसके बाद थोड़ा सा तिल और पुष्प लेकर हम अजा एकादशी की कथा को पढ़ेंगे या फिर सुनेंगे और कथा पूरी हो जाने के बाद तिल तथा पुष्प को भगवान के श्री चरणों में अर्पित कर देंगे। अब हम आरती करेंगे। आरती करने से पहले आप श्री हरि विष्णु के 108 मंत्रों का जाप भी कर सकते हैं और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ भी कर सकते हैं। अब हम आरती करेंगे। आरती सबसे पहले भगवान गणेश जी की करेंगे, उसके बाद विष्णु भगवान जी की आरती करेंगे। आरती करने के बाद हम भगवान के श्री चरणों में दक्षिणा समर्पित करेंगे और पूजा में हुई गलती के लिए हम क्षमा प्रार्थना करेंगे और भगवान का आशीर्वाद ग्रहण करेंगे। तो इस विधि से हमें अजा एकादशी के दिन सुबह की पूजा करना है, शाम को भोग प्रसाद तथा आरती करना है। भोग प्रसाद के रूप में आप लड्डू गोपाल जी को मखाने की खीर अर्पित कर सकते हैं। तुलसी जी के क्यारे में एक घी का दीपक जरूर लगाएं। तो इस विधि से अजा एकादशी की पूजा विधि संपन्न होती है। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, जय श्री हरि, जय माँ एकादशी।